शेली के सामने आया राजीब और नीती के रिष्टे का सच शेली के उड़े हुश दोस्तों सीग्लेट बड़ी नीती में आ रहे हैं धेल सारे ट्विस्ट एंड टांस जहां आने वाले अपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि राजीब बड़ी मुसीबत में फस चुका है मदुलिका ने लगाया है राजीब पर मॉलस्टेशन का जाम ऐसे में अब राजीब जेल की सलाहों के पीछे हैं यहां पर मदुलीका का पती भी राजीव और सभी लोगों को धम की देता है मदुलीका का पती बहुत बुरी तरह से भड़का है वहीं दूसरी और राजीव परी को समझा रहा है कि मैंने कुछ नहीं किया है परी को राजीव पर पूरा भरुसा है वहीं नीथी बुरी तरह से मदुली का पर फूट पड़ती है और कहती है कि ये सब जूट कह रही है राजीव ने कुछ भी नहीं किया है वहीं ऐसे में अब पुलिस को राजीव कहता है कि ये सब मैंने कुछ नहीं किया है ये सब गलत है और मदुली का जूट कहारी है। ऐसे में पुलिस राजीव को पहिचान जाता है और पुलिस कहता है तू वही है ना जिसने दो लड़कियों से शादी की थी और दोनों को धोके में रखा था ये सब सुन लेता है शैली शैली के उरजाते हैं होश शैली को ये भी पता चल चुका है कि नीती राजीव से प्यार करती है लेकिन शैली को नहीं पता कि नीती राजीव की पहली पतनी है अब देखना होगा क्या शैली को सच पता चल जाएगा राजीव और नीती के रिष्टे का नीती शैलिस से शादी नहीं करना जाती सिर्फ राजीब को पाने के लिए वो हाई वोल्टेज ड्रामा कर रही है ऐसे में अब नीती आग बबूला हो गई है जब से मदुलिका ने लगाया है राजीब पर जब और राजीब चले गया है जेल ऐसे में नीती जेल में भी खूब हंगामा मचाती है यहां पर मीडिया भी आ जाती है लेकिन परी नीती को चुप कराने की कोशिश करती है क्योंकि परी को पता है कि नीती का ऐसा करना राजीब की केस पर भारी पड़ सकता है यहां पर नीती और परी दोनों ही राजीब को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं लेकिन परी नीती को नहीं मिल पा रहा लायर ऐसे में नीती लायर लेकर आ जाती है ऐसे में लायर ढूना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहां पर केस लड़की का ही स्ट कर पाएगी क्या लगता है आपको कामें से बताइए और सब्सक्राइब करिए का हमारी चैनल को